बच्चों चुम्बक इसके बारे में तो आप जानते ही हैं चुम्बक चुम्बक के पदार्थों को आकर्शित करता है देखिए मेरे पास भी यहां एक चुम्बक है चुम्बक में कितने द्रू होते हैं बिल्कुल सही दो द्रू एक उत्री द्रू और दक्षने द्रू यहां यहां पर बाउल में कुछ ओल्पिन्स है और इस बाउल में है लोह के चूण. चलिए अब हम एक काम करते हैं, यह जो चुम्बक है इसको ओल्पिन्स के पास में ले जाते हैं. आपको पता है ना क्या प्रत्तिक्रिया होगी? वही कि यह सारी जो ओल्पिन्स है वो चुम्बक से चिपक जाएंगी. यह देखिए, यह ओल्पिन्स चुम्बक से चिपक गई हैं. पर एक बात देखने लिए ये भी है कि जो अल्पिन्स है उन में से कुछ अल्पिन जो है वो चुम्बक के से सीधी जुड़ी हुई है सीधी चिपकी हुई हैं लेकिन कुछ आलपिन्स ऐसी भी हैं जो क्या हो रही है उन आलपिन्स से चिपकी हुई है जो चुम्बक से चिपकी हुई है इसके अलावा एक काम करते हैं यह जो एक आलपिन जो छूट गई है इसको भी देखते हैं एक आलपिन के पस ले जाकर यह द यहां पर इस प्रकार विवस्तित कर रहे हैं और इस आलपिन को इसके दुरूं के पास ले जाएंगे तो चलिए मैं इस आलपिन को इस दुरू उत्री दुरू के पास ले जा रही हूँ क्या हो रहा है यही प्रक्रिया हम दक्षनी दुरू के साथ कर लेते हैं यह देखिए इ यह भी इसे आकर्शित कर रहा है अब एक काम करते हैं इसे हम ले चलते हैं सेंटर की तरफ यह देखिए जब इस आलपिन को मैं यहां सेंटर पर लेकर आ रही हूं तो क्या हो रहा है देखिए दुबारा देखिए जब हम इसे सेंटर पर ला रहे हैं यह देखिए मतलब यह ड शम्ता अधिक होती है चुम्बक में एक ऐसा बिंदू भी होता है जहां आकर्शन शम्ता नहीं होती है याने कि चुम्बक तो नहीं होता है ऐसे बिंदू को उदासीन बिंदू या न्यूटल पॉइंट कहते हैं अब हम एक काम करते हैं इस आलपिन को अलग-अलग दूरी से दूरों के पास ले जाते हैं देखिए जब मैंने इतने पास रखा हुआ है या आकर्शित हो रहा है थोड़ा दूर ले जाते हैं अभी भी आकर्शन हो रहा है थोड़ा और दूर ले जाते हैं अभी भी आकर्शित हो रहा है और थोड़ा दूर ले जाते हैं अब देखिए यहां यह आकर्शन नहीं हो रहा दूसरी तरफ से भी देख लेते हैं दूसरे दुरू के पास ले जाकर यह देखिए यह आकर्शन हो रहा है इतने पास से थोड़ा दूर ले गए आकर्शन हो रहा है थोड़ा और दूर ले गए तब भी आकर्शन हो रहा है अभी भी आकर्श जहां तक उस चुम्बक का चुम्बक की बल कारे करता है। इस शेत्र को हम चुम्बक की बल शेत्र कहते हैं। इसे और अधिक अच्छे से समझने के लिए हम इस लोग चुर्ण को चुम्बक के उपर बिखरा देते हैं। देखे, इस प्रकार से हम इसको विखरा देते हैं, ठीके, देखे तो, देखे बच्चों, कितनी सुन्दर आकृती दिखाई दे रही है, यहां आप ध्यान से देखेंगे, तो आप पाएंगे कि लोह के जो चून है, वो एक विशेश रेखाओं की दिशा में विवस्तित हो ग गनत्वर, देखे, ध्रूओं में हमें ज्यादा दिखाई दे रहा है, ऐसा किसलिए, हमने पहले भी बात की है, कि चुम्बक के ध्रूओं में आकर्शन शम्ता अधिक होती है, इसके साथ ही साथ, देखे, यहां पे लोह चून जो है, वो किनारों पर जो लोह चून है, वो इस विवस्था में हमें नहीं दिखाई दे रहे, ऐसा इसलिए क्योंकि वो चुम्बक की बल शेत्र में नहीं है, अब मैं आपको बताती हूँ, उन ओल्पिन्स के बारे में जिनकी चर्चा हमने शुरू में की थी, वहां हमने देखा था कि कुछ ओल्पिन्स जो चुम्बक की बल रेखाएं गुजर रही थी, जिससे उनने उन में भी चुम्बकत्वग गुणा आ गया और वो चुम्बक की तरह कारे करने लगी, जिससे बाकी आल्पिन्स उन आलपिन्स से जाकर चिपकने लग गई थी, तो बच्चों आपने इस कृयाकलाप में चुम्बक के धृ चुम्बक के उदासीन बिंदू, चुम्बक की बल शेत्र और चुम्बक की बल रेखाओं के बारे में जाना आप भी इस क्रिया कलाप को अपनी शालाओं में करिये